प्रश्न नंबर ग्यारह कहता क्या है, मैंने यहाँ पर पहले सोल्यूशन कर दिया है ताकि हमको जो है कि समझाने में परेशानी ना हो और आपको समझने में भी परेशानी ना हो, क्योंकि इसका प्रोसेस ही बहुत बड़ा है और मल्टीप्लाई भी करना जरा कठिन भी है। तो इस तरह से हम जो है कि यहाँ पर रख दिए, सिर्फ हम लोग समझा, हम हम जो है कि आपको समझाएंगे कैसे जो है प्रोसेस आपका चला है और कैसे जो है कि फाइंड करेंगे हम लोग, और वो भी देखिए। चलिए, कहता है कि चक्रवृद्धि ब्याज की आठ प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष बाद इक्यासी सोलह यानी कि इक्यासी सौ सोलह रुपया कर्ज तीन बराबर किस्तों में चुकाना है, प्रत्येक किस्त का मान क्या है। देखिए तो मान लेते हैं कि प्रत्येक किस्त कितना है, एक्स रुपया है। प्रत्येक जो किस्त है वो कितने का है, एक्स रुपये का। अब देखिए पहली किस्त में चले हैं तो वो यक्स बटा में, यानी कि पहली किस्त प्रत्येक करें तो पहले का यक्स हो जाएगा बटा में, पहला वर्ष का हो जाएगा तो वन प्लस आठ परसेंटेज है तो आठ हो जाएगा, अब बटा में एक, आज समय पहला वर्ष है तो एक रखेंगे। इसके बाद वही तरह से दूसरे में दो, तीसरे में क्या तीन, और इसके बाद कहता है कि तीनों वर्ष, कहता है कि तीन बराबर वार्षिक किस्तों में जो आपका बाद तीन वर्ष बाद जो पूरा ब्याज है, पूरा जो है कि कर्ज है, यह तीन वर्ष के जो है कि क्या होगा बराबर, क्योंकि इन टोटल मानों को जोड़ेंगे तो इसका क्या होगा बराबर होगा। ठीक है, आगे यहाँ से चार से यदि घटाएंगे तो चार दूनी के आठ हो जाएगा, आ पच्चीस चौको सौ। ठीक है, तो पच्चीस से कम पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस दो कितना हो जाएगा सत्ताईस, तो सत्ताईस बटा में पच्चीस होगा, तो यदि भिन्न पलटेगी तो पच्चीस ऊपर चला जाएगा, बटा में क्या सत्ताईस प्लस, ये भी प्रोसेस वही किया गया है, तो इस यहाँ पर भी कटाएंगे तो दो हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा पच्चीस, तो ये भी हो जाएगा सत्ताईस बटा में क्या पच्चीस, और सत्ताईस बटा में पच्चीस का स्क्वायर करेंगे तो आपका हो जाएगा कितना सात सौ उनतीस बटा में कितना छह सौ पच्चीस होगा, भिन्न पलटेगी तो छह सौ पच्चीस ऊपर। वही प्रोसेस इसमें भी किया गया, वही प्रोसेस इसमें। लेकिन एक और तरीका है छोटा करने का। अब देखिए सभी के हर में जो है वन प्लस वन प्लस एट बटा में हंड्रेड, यानी कि एक धन आठ बटा में सौ, इसमें भी है, इसमें भी है और क्या इसमें भी, तो सभी में से यदि इनमें से कॉमन ले लेते हैं तो इसमें से निकल जाएगा, तो यहाँ पर सिर्फ एक्स बच जाएगा, इसमें दो है तो एक निकल जाएगा तो एक बचेगा ना, इसमें तीन बार है एक बार निकल जाएगा तो दो बार बचेगा। ठीक है, इसके बाद जो है जो कॉमन लेंगे इससे जो है यहाँ पर तीन है तो दो कट, एक कट जाएगा, आपका बचेगा क्या दो। तो उस तरह से जो है कि थोड़ा जो है कि हम लोग को आसानी भी पड़ सकती है, यानी कि पड़ सकता है, आसानी भी हो, हो जाएगा आप लोगों को। उस तरह से यदि कॉमन लेकर सोल्यूशन करते हैं तो इतना जो है मल्टीप्लाई करना भी नहीं पड़ेगा, छोटा मान होगा। ठीक है, इसके बाद इतना तो प्रोसेस किया गया, इन तीनों का इसके बाद एलसीएम लिया गया है। एलसीएम लेकर के डिवाइड जब हर से जो है कि एलसीएम में भाग दिए हैं, जितना बार भाग गए उसके बाद अंशों में गुणा किया गया है, उसके बाद अंशों को जितना मान आएगा उसको क्या किया गया जोड़ा गया है इजकल टू। फिर वही प्रोसेस इसमें इसके कटा करके डिवाइड करने के बाद आपका भिन्न जो है कि तीन बार गुणा करने के बाद भिन्न को पलट दिया गया है।
थोड़ा ये प्रोसेस बड़ा है, थोड़ा आपको समझने में भी जो है कि दिक्कत हो सकता है। यदि आपको नहीं समझ में आएगा तो कमेंट कीजिएगा, हम जो है कि इसका सोल्यूशन जो है कि थोड़ा शॉर्ट जो है कि तरीके से कर दिया जाएगा। यहाँ पर देखिएगा यक्स का मान निकालना है, देखिए इसका दोनों का हर बराबर है तो हर से हर क्या होगा, यहाँ से हर से हर क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। तो x का मान निकालना है, x का ये गुणांक है तो गुणांक हटेगा तो इसका कितना लग, ये इन सभी का क्या लग जाएगा, बट्टा। इसके बाद यहाँ से जब डिवाइड किया गया तो आपको कितना हुआ, पच्चीस सौ रुपया, यानी प्रत्येक किस्त का जो पैसा है कितना हो जाएगा, पच्चीस सौ रुपया होगा प्रत्येक किस्त का, ठीक है। तो ये तो थोड़ा प्रोसेस आपका बड़ा भी है और आपका जो मल्टीप्लाई करने में जो है कहीं ना कहीं मिस्टेक जरूर हो जाएगा, तो ये आपका थोड़ा प्रोसेस बड़ा है। और यहाँ से यदि हम लोग कॉमन लेकर हल करते हैं तो थोड़ा छोटा प्रोसेस हो सकता है, ठीक है। उम्मीद होगी कि आपको ये समझ में आया होगा कैसे जो है सोल्यूशन किया जाएगा। इस टाइप का यदि छोटा क्वेश्चन भी हो सकता है तो हम लोग इस तरह से सोल्यूशन करेंगे, ठीक है। तो ये आपका प्रश्न नंबर ग्यारह रहा। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर बारह। तो प्रश्न नंबर बारह में कहता क्या है, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है, देख लीजिएगा। तो प्रश्न नंबर बारह कहता क्या है, इस टाइप का क्वेश्चन जो है कि पहले यानी कि इसके पिछले वाले जो है कि वीडियो में आपको बताया गया था, इस टाइप का क्वेश्चन आपका आ चुका है। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर बारह कहता है कि 1750 की एक राशि को दो बराबर भागों में विभाजित किया जा की जाती है कि पहले भाग का आठ परसेंटेज की दर से वार्षिक साधारण ब्याज, देखिएगा, और दूसरे भाग का निकालना है छह परसेंटेज की दर से वार्षिक साधारण ब्याज। कहता है कि दोनों बराबर हैं तो प्रत्येक भाग का जो है कि साधारण ब्याज निकालिए, तो कुछ नहीं करना है। चलिए समझिए, कहता है तो मान लेते हैं कि मान लेते हैं पहला जो है कितना है x, पहला भाग का जो है कि आपका मूलधन कितना है x है। अब कहता है कि दोनों का जो भाग है दोनों मिला करके टोटल 1750 था, दोनों जो है कितना मिला करके है 1750, तो एक भाग माना गया है यक्स, तो दोस्तों दूसरा भाग कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा यक्स, यानी कि पूरे में जो पूरा मान है सत्रह पचास, इसमें से यक्स को क्या करेंगे घटा देंगे, तो पता चलेगा कि भाई दूसरे का मान कितना है। नहीं क्लियर हुआ, समझिए, करेंगे दोनों का भाग मिला करके इतना है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि पहला भाग इतना है और दूसरा भाग निकालने के लिए पूरे मान में से इसको यक्स को क्या करेंगे घटा देंगे, तो आपका पता चलेगा दूसरा भाग कितना है। लेकिन कहता है कि पहले भाग पर आठ परसेंट है, ये जो पहला भाग है दर आपको लगाना है कितना परसेंटेज का, आठ परसेंटेज का दर लगाना है। वही वो दर से वार्षिक साधारण ब्याज एक वर्ष का कहता है भाई, एक वर्ष का निकालना है, ठीक है। तथा दूसरे भाग में छह परसेंटेज, तथा इसमें आपको कितना परसेंटेज, छह परसेंटेज, ठीक है। तो कहता है कि प्रत्येक भाग का ब्याज निकालिए, तो पहले हम लोग को ये चाहिए कि x का जो हम लोग x जो माने हैं, x का मान कितना हम लोग को फाइंड हो रहा है, जितना x का मान फाइंड होगा उसी का हम लोग को निकालना है क्या, ब्याज, ठीक है। अब चलिएगा, पहले का यदि निकालते हैं तो पहला is equal to क्या, दूसरा, यानी कि पहले का ब्याज बराबर क्या, दूसरे का ब्याज। आपको अब जो एक प्रश्न में दे रहा है कि वार्षिक साधारण ब्याज बराबर है, ठीक है, ये है पहले का साधारण ब्याज is equal to क्या, दूसरे का साधारण ब्याज, ठीक है। फार्मूला क्या होता है, पी, तो पी का मान कितना है, एक्स गुणे परसेंटेज कितना है पहले का, आठ परसेंटेज है, गुणे समय कितना रहेगा, एक, अब बाटा में कितना रहेगा दोस्तों, सौ, is equal to दूसरे में आएंगे तो फिर दूसरे का जो है कि आपका मान कितना, यानी कि मूलधन बोल सकते हैं इसे, यानी कि सत्रह पचास और माइनस कितना एक्स, आ गुणे दर कितने का है, छह परसेंटेज गुणे क्या वन, बाटा में कितना सौ, ठीक है, इस सौ से सौ क्या होगा, कट जाएगा, तो यहाँ से आपका कितना हो जाएगा, देखिए ये हो जाएगा आठ ही एक्स बराबर हो जाएगा, यानी कि मल्टीप्लाई करेंगे तो यह कितना हो जाएगा, छः शून्य शून्य, छः पच्चीस तीस को शून्य हासिल तीन हुआ, छः सत्ते बयालीस, बयालीस तीन कितना हो जाएगा, बयालीस और तीन आपका पैंतालीस को पाँच हासिल जो है कि चार हो जाएगा, इसके बाद छः एकम छः, छः चार कितना दस, ठीक है, इतना हुआ, और माइनस आपका हो जाएगा छः एकम छः एक्स, इस इधर भेज दीजिए, छः एक्स को इधर भेजेंगे तो यह हो जाएगा आठ एक्स, इधर माइनस में इधर आएगा तो प्लस जुटेगा ना, तो छः आठ और छः कितना हो जाएगा चौदह एक्स is equal to हो जाएगा दस पचास, यानी दस हज़ार पाँच सौ, और एक्स बराबर हो जाएगा दस हज़ार पाँच सौ और बाटा में कितना हो जाएगा चौदह, ठीक है, और चौदह से इसको यदि डिवाइड करते हैं तो यह हो जाएगा सात सौ पचास रुपया, कितना हुआ सात सौ पचास रुपया, यानी कि यक्स का मान सात सौ पचास होता है, इस पर यानी कि अभिष्ट ब्याज, यानी कि दोनों का जो अभिष्ट ब्याज यानी कि ब्याज हम लोग निकालेंगे तो हम लोग कितना मिलेगा, देखिए कितने पर निकालेंगे, सात सौ पचास पर निकालेंगे अभिष्ट ब्याज, यानी कि ब्याज पूछता है, पूछ रहा है तो ब्याज बराबर हो गया सात सौ कितना पचास गुणे कितना परसेंटेज, ठीक है, पहले का पहले निकालिए, परसेंटेज कितना है आठ परसेंटेज गुणे कितना एक बटा में कितना है सौ, तो भाई दो जीरो दो जीरो क्या होगा कट जाएगा ना। अब देखिए यहां से हो जाएगा पाँच से कटाएंगे तो पाँच दूनी के दस हो जाएगा, अब पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, ठीक है, और ये दो से कितना हो जाएगा चौक आठ, और पंद्रह चौक कितना हो जाएगा, पंद्रह चौक कितना हो जाएगा साठ रुपया, यानी कि प्रत्येक का जो ब्याज है, यानी प्रत्येक भाग का जो ब्याज है आपको कितना हो जाएगा साठ रुपया, प्रत्येक भाग का ब्याज कितना हो जाएगा साठ रुपया आपका होगा। क्लियर है? तो आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन ए, जो कि आपसे पूछा गया था 2007 में आपसे पूछा गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर एक कौन सा करेक्ट है, ए। क्लियर हुआ? यहाँ पर कुछ नहीं करना था, पहला जो है कि टोटल दोनों का जो जितना मान दिया है, ठीक है, दोनों का जो मान दिया है इसको दो बराबर भागों में बांट रहा है, तो मान लेते हैं पहला भाग एक्स है और एक्स पे कहता है कि आठ परसेंटेज, पहले भाग पे आठ परसेंटेज, उसके बाद दूसरा भाग निकालेंगे तो पूरे मान में से जो है कि एक्स घटा देंगे तो पता चलेगा दूसरा भाग कितना है, उस पर कितना छह परसेंटेज। और कहता है कि दोनों का जो साधारण ब्याज है, दोनों का साधारण ब्याज क्या है, बराबर है, तो बराबर है तो बराबर यहाँ पर कर दिया। इसके बाद एक्स का मान निकाल देंगे। आज जो एक्स का मान है दोनों का जो बराबर का है तो अभिष्ट ब्याज ये है, तो अब इस पर हम लोग निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, यानी कि आपका हो जाएगा पंद्रह गुणे जो है कि चार, पंद्रह गुणे आठ गुणे एक, और बटा कितना, पंद्रह नहीं सात सौ पचास पे निकालना है ना। एक बात याद रखिएगा, आप लोग समझ रहे होंगे कि सिर्फ जो है कि आठे परसेंटेज वाला पे क्यों निकाला गया, यानी कि सिर्फ पहले वाले भाग पर क्यों निकाला गया, यानी कि इसी पर क्यों हम लोग निकाले हैं सिर्फ, ऐसी बात नहीं है। आप लोग यदि दूसरे भाग पर भी निकालेंगे तो आपका सेम आंसर आएगा, आप लोग दूसरे भाग से भी निकाल सकते हैं, ठीक है। या तो इस भाग से निकाल लीजिए या तो इस भाग से, दोनों भाग से आप निकालेंगे दोनों का मान सेम आएगा, ठीक है। क्लियर हुआ? यानी कि दूसरे में रखेंगे तो इतने में रखना पड़ेगा, पहले में रखेंगे तो इतने में रखना पड़ेगा, यानी पहला छोटा है तो हम लोग छोटे पर निकाल रहे हैं, यानी कि जो ब्याज है कितना हुआ, साठ रुपया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर तेरह देखते हैं। कहता क्या है प्रश्न नंबर तेरह। तो प्रश्न नंबर तेरह में कुछ नहीं करना है, सिर्फ हम लोग वही प्रोसेस लेकर चलेंगे जिस तरह से सोल्यूशन कर रहे हैं। चलिए, कहता है प्रश्न नंबर एक, नगर की जनसंख्या दस परसेंटेज प्रति वर्ष बढ़ जाती है, यदि इस समय वहाँ की जनसंख्या जो है कि दस हजार हो तो तीन वर्ष बाद वहाँ की जनसंख्या कितनी हो जाएगी। तीन वर्ष बाद आपसे पूछ रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना है। दे रहा है क्या, कहता है कि उस समय यानी कि P बराबर आपका कितना है, इस समय वहाँ की जनसंख्या दस हजार, कितना है, दस हजार है। कहता है जो प्रतिवर्ष है दस परसेंटेज की दर से यदि बढ़ रही है तो कहता है कि तीन वर्ष में, समय कितना दिया है, तीन वर्ष में। कहता है जनसंख्या, तो लिखेंगे अभीष्ट जनसंख्या, अभीष्ट जनसंख्या, जनसंख्या, तो अभीष्ट जनसंख्या कितना हो जाएगा, ठीक है। अभीष्ट जनसंख्या निकालने के लिए P, तो P का मान कितना है, एक हजार, यानी कि दस हजार कोष्टक में वन प्लस आर परसेंटेज कितना है दस, बाटा में कितना सौ, का पावर कितना है तीन, जीरो जीरो क्या होगा कट जाएगा, हाई हो जाएगा कितना दस हजार गुणे, देखिएगा दस से कम दस से कि ग्यारह बटा में कितना दस, तीन घात है तो तीन बार लिखेंगे, ग्यारह बटा में कितना दस, ग्यारह बटा में कितना दस, तीन जीरो है ना, एक दो तीन जीरो कट गया, ग्यारह से ग्यारह से ग्यारह में गुणा करेंगे तेरह इकतीस होता है ना, पहले भी हम मल्टीप्लाई कर चुके हैं, तेरह कितना इकतीस, आई एक जीरो बढ़ा है तो क्या जीरो, यानी कि यह हो जाएगा क्या आंसर, यानी कि आपका हो जाएगा तेरह हजार तीन सौ दस जो है कि जनसंख्या होगी कितने वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद। यदि आपकी वहां की जनसंख्या इस समय दस हजार है तो तीन वर्ष बाद यदि दस परसेंटेज की दर से यदि वृद्धि होती है तो तीन वर्ष बाद आपका हो जाएगा तेरह हजार तीन सौ दस, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, तीन हजार तीन सौ कितना दस। क्लियर है? वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर चौदह कहता क्या है, जरा देखिए।
तो प्रश्न नंबर चौदह कहता क्या है, एक बात याद रखिएगा आप लोग, इस टाइप का क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। जब अंतर यानी कि साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का जब अंतर दिया था तो हम लोग जो है कि फार्मूला लागू भी किए थे और वो जो है कि पढ़े भी हैं प्रश्न को, आप, आप जो आपको जो है कि याद भी होगा। लेकिन उसमें अंतर ये था कि सिर्फ दो वर्ष का दिया था, लेकिन इसमें जब तीन वर्ष का देता है और दोनों का अंतर भी देता है, दर भी देता है, तो उसके लिए ये फार्मूला है, तीन वर्ष के लिए देता है तब, दो वर्ष के लिए देगा, दो वर्ष के लिए फार्मूला पहले भी हम बता चुके हैं। तो चलिए देखते हैं कहता क्या है। कहता है कि पाँच वर्ष, पाँच प्रतिशत, यानी कि यह पाँच कितना परसेंटेज है, पाँच प्रतिशत। कहता है कि कोई धन, तो मान लेते हैं वह धन जो है, मान लेते हैं धन बराबर कितना है, पी पर पाँच परसेंटेज। कहता है कि समय यन बराबर कितना है, तीन वर्ष का है। आ कहता है कि दोनों का अंतर, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर दिया है, यानी कि डी थ्री हम लोग मान सकते हैं या डी भी मान सकते हैं। ये थ्री जो है इंडिकेट कर रहा है कि तीन वर्ष के लिए है। यह दिया है कितना, बाईस सौ, एक सौ बाईस, ठीक है, अंतर। तो बस कुछ नहीं करना है, बस हम लोग इसमें पुट करने देना है। तो डी थ्री यानी कि एक सौ बाईस is equal to हो जाएगा पी, आपको फाइंड करना है, आर परसेंटेज पाँच है, बाटा में कितना सौ, पावर दो है। कोष्टक में आपका हो जाएगा तीन सौ प्लस परसेंटेज कितने का है, पाँच परसेंट, बाटा में कितना है सौ, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा एक सौ कितना, बाईस बराबर हो जाएगा पी, कटा देंगे तो कितना हो जाएगा बीस पच्चीस सौ होता है। अब यह हो जाएगा कितना, गुणे एक बटा में बीस गुणे एक बटा में कितना बीस होगा गुणे, इसको हम लोग जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा तीन सौ पाँच बटा में कितना सौ, ठीक है। इसके बाद एक सौ बाईस हो जाएगा is equal to, यह हो जाएगा पूरा मल्टीप्लाई करेंगे पी, यानी कि तीन सौ पाँच बटा में आपका हो जाएगा, ये दो दूनी का चार सौ हो जाएगा और चार सौ और गुणे कितना सौ, ठीक है इतना। इसके बाद कटेगा तो कटाएंगे, अब देखिए पाँच से कटाएंगे तो पाँच छः तीस, पाँच छः कम पाँच, और ये हो जाएगा क्या पाँच चौको बीस, ठीक है। इसके बाद आपका पी भी है ना, पी, तो अब यहाँ से हो जाएगा इकसठ पी is equal to आपका क्या हो जाएगा, जरा देखिएगा एक सौ बाईस से इसमें गुणा करेंगे तो पहले चार दूनी के आठ हो जाएगा, एक सौ बाईस गुणे चार दूनी के आठ, यानी कि आठ हजार। अब बात आठ हजार पहले हुआ, इसके बाद पी निकालना है तो पी का यह गुणांक है तो यह हो जाएगा एक सौ बाईस गुणे कितना आठ हजार, अब बाटा में कितना इकसठ, ठीक है। अब यहाँ से मल्टीप्लाई हम लोग करके यदि डिवाइड करते हैं तो पी बराबर आपका मिलेगा कितना, देखिए डिवाइड करेंगे तो आपका हो जाएगा कितना, सोलह हजार। कितना हो जाएगा, सोलह हजार रुपये, यानी कि मूलधन हुआ कौन सा है, सोलह हजार रुपये आपका क्या होगा, मूलधन होगा। क्लियर हुआ? तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, option number D B, option number B जो कि आपसे पूछा गया था 2014 में, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, सोलह हजार रुपया। क्लियर हुआ? यहाँ पर कुछ नहीं करना है, आपको याद रखना है कि अंतर जो दिया है तीन वर्ष के लिए पूछ रहा है तो वो फार्मूला आएंगे, और दो वर्ष का जो है फार्मूला पहले भी आपको बता चुके हैं कि दो वर्ष के लिए फार्मूला क्या लगेगा। तो ये रहा आपका प्रोसेस। तो उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। किसी धन पर दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज 205 और उसी धन का उतने ही समय के लिए उसी दर से साधारण ब्याज यदि आपका 200 है तो मूलधन है। तो देखिए कुछ नहीं करना है, जब साधारण ब्याज 200 है, साधारण ब्याज कितना है 200 और चक्रवृद्धि ब्याज आपका जो है कि 205 है, तो इसका मतलब कि 205 और साधारण ब्याज आपका जो है कि सिर्फ 200 बढ़ रहा है और चक्रवृद्धि ब्याज आपका 205 है, तो इसका मतलब कि पाँच परसेंटेज की उसमें वृद्धि हो रही है। कितने परसेंटेज की, 100 पर यदि पाँच परसेंटेज की वृद्धि हो रही है तो अब देखिए इसमें क्या क्या दिया है। कहता है कि चक्रवृद्धि ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज जो है सी आई आपका दिया गया है 200 कितना, 5, ठीक है। अब देखिए आ कहता है कि जो साधारण ब्याज एस आई है, एस आई कितना है 200, ठीक है। तो ये बताइए साधारण ब्याज जब इसमें 200 है और चक्रवृद्धि ब्याज कितना है 205 और साधारण ब्याज 200 है, तो कहता है इसका मतलब यह हुआ कि पहले वर्ष में यदि 100, कहता है कि समय आपका क्या है समान, तो दो वर्ष के लिए यदि लिया जाए तो आपका पहले वर्ष का जो है कि 100 हो जाएगा और दूसरे वर्ष का भी साधारण ब्याज कितना हो जाएगा 100, तो 100 100 कितना हो जाएगा 200 होगा कि नहीं होगा। अब देखिए पहले वर्ष का जो साधारण ब्याज कितना हो जाएगा 100, अब यही जो साधारण ब्याज दूसरे वर्ष का भी कितना हो जाएगा 100, क्योंकि टोटल आपका जो एस आई दिया है साधारण ब्याज आपका 100 दिया है तो दो वर्षों के लिए ले रहा है ना। अब देखिएगा चक्रवृद्धि ब्याज की बात करें दूसरे वर्ष के लिए तो अब देखिए 100 हो गया और यदि 200 में से 205 में से यदि हम लोग 100 घटा दें तो आपको कितना हो जाएगा 105, यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज कितना हो जाएगा 105। साधारण ब्याज 100 था लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज कितना हुआ 105। तो ये देखिए दूसरे वर्ष के साधारण ब्याज यानी कि एस आई और सी आई का जो अंतर है कितने का है 5, दोनों के बीच कितने का अंतर है 5, यानी कि 5 परसेंटेज की दर से वो क्या हो रही है वृद्धि हो रही है। यानी कि ब्याज पर हम लोग का ब्याज है, ये पहले वर्ष का ब्याज है, और इसी ब्याज पर ये क्या है ब्याज, ठीक है। जब ब्याज पर ब्याज दिया जाता है, दिया गया है तो आप लोगों का देखिए जो साधारण ब्याज पहले का है और दूसरे का जो चक्रवृद्धि ब्याज है, दोनों का यदि अंतर हम लोग लेते हैं तो कितना होता है 5, यानी कि 5 परसेंटेज यदि दर होता है, यानी 5 रुपए का यदि आप लोगों का जो है कि 5 रुपए, इन दोनों का अंतर कितना है 5 रुपया है, ठीक है।
इसका मतलब यह हुआ कि ब्याज तो सौ हो रहा है, लेकिन इसमें पाँच क्या है, अधिक है। तो यानी कि जो दर है, जो दर हो जाएगा आप कितने, आपका जो है कितने परसेंटेज का हो जाएगा, पाँच परसेंटेज की जो है कि दर से वो क्या हो रहा है, वृद्धि हो रही है। तो अब देखिएगा हम लोग का फार्मूला क्या, देखिए दर भी मिल गया पाँच परसेंटेज और इसके बाद समय है दो वर्ष। अब आपका एस आई कितने का है, जो है कि एस आई कितना है दो सौ, यानी कि साधारण ब्याज कितना है दो सौ, ठीक है। तो सब कुछ मिल चुका है। तो हम लोग का होता है क्या, एस आई बराबर होता है पी। अब मानते हैं फ्रेंड्स, कहता है कि धन, उसी धन का, तो धन आपको मान लेते हैं क्या है पी, तो वही धन पूछ रहा है, तो पी गुणे हो जाएगा आपका जो है कि समय कितना है दो, या आर पहले दर रखिए पाँच परसेंटेज, समय कितना है दो, आप बाटा में कितना दोस्तों सौ, और यहाँ से एस आई कितना है दो सौ है ना। अब यहाँ से देखिए यह हो जाएगा पाँच दूनी के दस, हाई दस से सौ को कटाएंगे तो दस दह में कितना सौ होगा ना। अब यह हो जाएगा कितना पी बटा में कितना दोस्तों सौ, सॉरी दस हो जाएगा ना। अब यहाँ से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो यह हो जाएगा पी बराबर हो जाएगा कितना दो हजार रुपया, यानी कि वह जो है कि दो हजार रुपया है जिसका पाँच परसेंटेज का यदि वृद्धि होता है तो ब्याज कितना होता है दो सौ रुपया, और चक्रवृद्धि ब्याज कितना दो सौ पाँच है, ठीक है। ये आपको उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा, क्योंकि जो दो वर्ष का जो है कि साधारण ब्याज दिया है तो इसका मतलब कि सौ सौ वर्ष का यानी कि सौ सौ रुपया होगा साधारण ब्याज, ठीक है। तो यानी कि जो पहले वर्ष का साधारण ब्याज सौ होगा और दूसरे वर्ष का भी साधारण ब्याज कितना है सौ, और टोटल जो है चक्रवृद्धि ब्याज में से कुछ नहीं करना है, सौ घटा देना है, तो आपका टोटल फाइंड होगा। दूसरे वर्ष का जो है चक्रवृद्धि ब्याज फाइंड होगा, दूसरे वर्ष का क्या चक्रवृद्धि ब्याज, तो ये आपका हो गया चक्रवृद्धि ब्याज इतना है एक सौ पाँच हो गया। अब इन दोनों का जो अंतर है, पहले का चक्रवृद्धि ब्याज और दूसरे का जो साधारण ब्याज है, दूस-, दूसरे का जो साधारण ब्याज और दूसरे का जो चक्रवृद्धि ब्याज है दूसरे वर्ष के लिए, उनका अंतर देखा जाए तो क्या है पाँच है, और वही जो पाँच अंतर हो रहा है वही आपका क्या होगा दर होगा। यहाँ से आर बराबर हो गया पाँच परसेंटेज की दर, तो यानी पाँच परसेंटेज की दर से जब वृद्धि होगी तो आपका पी बराबर जो है कि वह पैसा कितना रहा होगा दो हज़ार रुपये। क्लियर हुआ। चलिए तो ऑप्शन देखते हैं आपका कितना है दो हज़ार रुपया। आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। क्लियर है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं प्रश्न नंबर सोलह की तरफ। तो प्रश्न नंबर सोलह क्या है, स्क्रीन पे आपको दिख रहा है। तो चलिए प्रश्न नंबर सोलह देखते हैं, कहता क्या है। प्रश्न नंबर सोलह है, आपको जो है कि स्क्रीन पे दिख रहा है प्रश्न, कहता है कि एक व्यक्ति बराबर धन दो बैंकों में चार सही एक बटा में दो प्रतिशत तथा पाँच प्रतिशत वार्षिक दर जमा करता है। यदि दो वर्ष बाद कुल ब्याज आपका दो सौ सैंतालीस रुपया मिला हो तो प्रत्येक बैंक में जमा किया धन है। आपको बताना है कि प्रत्येक बैंक में जो है कितना धन जमा किया है। देखिए कहता क्या है पहले वो समझिए। कहता है कि दो बैंकों में समान धन जमा हो रहा है, ठीक है, दो बैंकों में बराबर, यानी कि बराबर धन दो बैंकों में जमा हो रहा है। तो पहले का मान लेते हैं यह पहला हो गया, ये क्या हो गया, दूसरा। पहले में कहता है कि जो समय है पी, देखिए धन तो वही रहेगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर धन क्या रहेगा, दोनों का धन कहता है कि क्या है, समान, बराबर धन है, तो मान लेते हैं दोनों का धन क्या है, पी, या एक्स भी मान सकते हैं, पी बराबर एक्स, ठीक है। अब यहाँ से कहता है कि दोनों का समय भी क्या है, बराबर है, दो दो वर्षों का है ना बराबर समय। अब आगे क्या कहता है, कहता है कि पहले का परसेंटेज जो है, जो दर है चार सही एक बटा में दो है, यानी कि चार दूनी के आठ और कितना, नौ बटा में दो परसेंटेज। आज आते हैं दोस्तों दूसरे में क्या हो जाएगा, आर बराबर हो जाएगा कितना, पाँच परसेंटेज। आ कहता है कि दोनों का क्या योग, कहता है क्या दोनों का योग, साधारण ब्याज दोनों का निकालेंगे या दोनों का क्या योग। कहता है कि पहले का साधारण ब्याज यानी कि एस आई, ठीक है, एस आई पहले का धन एस आई क्या दूसरे का, यानी कि पहले का साधारण ब्याज है क्या है, दूसरे का साधारण ब्याज। कहता है कि दोनों का योग कितना हो जाता है दोस्तों, 200 कितना है साधारण ब्याज दोनों का, सैंतालीस है, तो बस दोनों का निकाल दीजिए। पहले के लिए एस आई हो जाएगा पी गुणे होता है यन, तो दो गुणे हो जाएगा कितना आर, यानी कि नौ बटा में कितना दोस्तों, दो बटा में कितना, सौ। समझ में आ रहा है ना, एस आई बराबर फार्मूला लगाएगा दोनों का योग, ठीक है। यानी कि हम लोग अलग अलग निकालने से अच्छा यह है कि एक ही बार ले लें। आप प्लस एस आई जो है आप दूसरे के लिए हो जाएगा पी गुणे समय वही है लेकिन परसेंटेज पाँच है, समझ में आ रहा है। यहाँ पर क्या हो जाएगा सौ इजकल टू हो जाएगा दो सौ कितना, सैंतालीस। अब देखिए दो से दो क्या हुआ, हर बराबर है ना, तो जब हर बराबर रहता है तो अंशों को क्या क्या, क्या करते हैं, जोड़ते हैं। पाँच दूनी के दस, दस पी हो गया और नौ पी, और दस और नौ कितना हो जाएगा उन्नीस पी, अब बराबर हो जाएगा कितना दो सौ सैंतालीस। तो दोस्तों यहाँ से मल्टीप्लाई हम लोग कर देंगे तो आपका हो जाएगा क्या, उन्नीस पी बराबर हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो यह हो जाएगा चौबीस सात जीरो, डबल जीरो हो जाएगा ना, यानी सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो। और यहाँ से हम लोग का क्या हो जाएगा, इधर आ जाते हैं हम, पी बराबर आपका हो जाएगा कितना चौबीस हजार सात सौ, चौबीस हजार कितना है सात सौ बटा में कितना उन्नीस, ठीक है। और इजकल टू आपका कितना हो जाएगा तेरह हजार, कितना हो जाएगा तेरह हजार आपका क्या रुपया हो जाएगा। ये आपका क्या है धन, यानी कि जो है ऑप्शन नंबर आपका कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर जो है कि सी आपका करेक्ट है, तेरह हजार, तेरह हजार नहीं तेरह सौ रुपया, कितना है तेरह सौ रुपया, ऑप्शन नंबर क्या सी। डिवाइड करके देख सकते हैं, चलिए डिवाइड भी कर लें हम लोग, हो सकता है मिस्टेक भी हो गया हो। चलिए तो उन्नीस से करेंगे तो उन्नीस दूनी के अड़तीस होता है ना, तो एक बार तो ये हो जाएगा क्या उन्नीस। अब यहाँ से हो जाएगा क्या चौदह में से नौ घटेगा कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा, ये आपका कट गया। तो उन्नीस तिया संतावन, तो उन्नीस तिया क्या संतावन, ये कट जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स दो जीरो उतर रहा है, ध्यान दीजिएगा, डिवाइड भी बहुत, आप बहुत से बच्चों को जो समझ में नहीं आता है। दो जीरो जब साथ में उतरा है तो यहाँ पर दो जीरो क्या करेंगे, बढ़ा देंगे, तो अब कितना हुआ, तेरह सौ रुपये, यानी कि वह कौन सा धन है, यानी कि तेरह सौ रुपया जो है कि बराबर जो है कि दोनों बैंकों में क्या किया गया है, जमा किया गया है। उम्मीद होगी कि आपको समझ में आ गया है। तो चलिए देखते हैं, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट था। तो देखते हैं प्रश्न नंबर सत्रह कहता क्या है, जरा देखिए। तो देखिएगा प्रश्न नंबर सत्रह आपको जो है कि स्क्रीन पे दिख रहा है, क्या कह रहा है, क्या निकालना है, ठीक है। तो प्रश्न नंबर जो है कि सत्रह क्या कहता है, जरा देखिएगा। इस टाइप का यदि क्वेश्चन हो तो हम लोग कैसे सोल्यूशन करेंगे, याद रखेंगे आप लोग। चलिए, तो कहता है कि दो पच्चीस हजार का तीन वर्ष, अब देखिएगा धन कितना है, आप पहले मैं क्वेश्चन पढ़ दे रहा हूँ जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है। पच्चीस हजार का तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा, जबकि ब्याज की दर पहले वर्ष आठ परसेंट, दूसरे वर्ष नौ परसेंट, तीसरे वर्ष जो है कि दस परसेंट हो। देखिए इस टाइप के यदि आपका प्रति वर्ष जो है आपका यदि दर बढ़ता है तो इस टाइप का क्वेश्चन यदि होता है तो कैसे सोल्यूशन करते हैं, देखिएगा। यदि मान लीजिए पहले वर्ष जो है कि आर परसेंटेज हो, ठीक है, आर वन हो गया, और यहाँ से मान लेते हैं दूसरा जो वर्ष है are to, यानी कि are to percentage हो गया। तीसरे वर्ष जो है यदि हम लोग का आर थ्री परसेंटेज हो गया, यानी कि इस टाइप से यदि बढ़ता है किसी धन का और किसी समय में यदि बढ़ता है, इस तरह से यदि बढ़ता है, प्रत्येक जो है कि साल बढ़ता है, पहले वर्ष, दूसरा वर्ष, तीसरा वर्ष, यानी इस तरह से करके बढ़ता है, तो उसके लिए हम लोग का होता है मिश्रधन ए बराबर होता है पी कोष्टक में वन प्लस आर परसेंटेज बटा में सौ पहले वर्ष के लिए है, और दूसरे कोष्टक में हो जाता है वन प्लस हो जाएगा आर परसेंटेज बटा में क्या, हाई आर वन है, समझिएगा पहले वर्ष के लिए है, हाई are to बटा में क्या हो जाएगा सौ, दूसरे वर्ष के लिए है, हाई वन प्लस हो जाएगा आर थ्री बटा में कितना सौ, ये किसके लिए है, तीसरे वर्ष के लिए। यानी इस टाइप के यदि क्वेश्चन हो दोस्तों तो हम लोग इसी तरह सोल्यूशन करेंगे। लेकिन कहता क्या है जरा देखिएगा, कहता है कि ब्याज निकालिए तो सीआई आपसे पूछा है, चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है ना, तो चक्रवृद्धि ब्याज बराबर होता है ए, यानी कि मिश्रधन चाहिए, अब माइनस क्या करेंगे, मूलधन के क्या करेंगे, क्या करेंगे, घटाएंगे। यानी कि आपका जो है कि मिश्रधन में से यदि हम लोग मूलधन को घटाते हैं तो मिलता है क्या, चक्रवृद्धि ब्याज, यानी कि एस आई मिले, सॉरी सी आई मिलेगा चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है। तो चलिए हम लोग थोड़ा प्रोसेस हम तो ये बस समझा दिए हैं, अब चलिए हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं। कहता है कि धन है पच्चीस हजार, कितना है दोस्तों, पच्चीस हजार, और कहता है कि कितने समय के लिए, तीन वर्ष के लिए, कितने समय के लिए, तीन वर्ष के, तीन वर्ष के लिए, ठीक है। अब यहाँ से कहता है क्या, कहता है कि आर बराबर है, यानी कि पहले दर जो पहला समय है, यानी कि आपका कितना परसेंटेज है पहले वर्ष के लिए, आठ परसेंटेज है, आठ परसेंटेज, दूसरे वर्ष के लिए है are to मान सकते हैं नौ परसेंटेज है, और तीसरे के लिए है आर थ्री बराबर, यानी साइड में यहाँ पर हम लोग लिख दें, इधर रख दें तो यह हो जाएगा are to बराबर कितना है, नौ परसेंटेज है, और आर थ्री बराबर कितना है, दस परसेंटेज। तो यदि इस टाइप का यदि क्वेश्चन हो तो पहले भी हम लोग सोल्यूशन कर दिए हैं। अब देखिएगा, कहता है कि सी आई चक्रवृद्धि ब्याज निकालिए, तो सी आई साधारण ब्याज ऐसा ही होता है ना, तो सी आई बराबर चक्रवृद्धि ब्याज हम लोग निकालेंगे। तो देखिएगा कहता है कि मिश्रधन में से मूलधन घटाइएगा। अब सुनिएगा फ्रेंड्स, आप यदि चाहते हैं कि हम लोग मिश्रधन अलग निकाल लें तो पहले मिश्रधन निकाल सकते हैं, उसके बाद जो है कि मूलधन में से घटाएंगे तो हम लोग का क्या निकलेगा, सी आई। यानी कि इस तरह से हम लोग बारी बारी निकाल कर हल कर सकते हैं। नहीं है तो एक ही बार इसमें से यानी टोटल मान में से जो है कि पी को क्या करिए, घटा दीजिए। एक ही बार हम लोग फार्मूला ले लें तो हम लोग का इधर से जरा हम लोग दूर से लेते हैं, सी आई बराबर आपका क्या हो जाएगा, जरा फार्मूले में पहले रख लीजिए। देखिए ए वाले फार्मूले में से पी को क्या करेंगे, घटाएंगे, तो ए वाला फार्मूला उतना है ना, तो उस फार्मूले पर हम लोग रखेंगे पी। तो पी कितना है देखिएगा, तो पी आपका कितना है पच्चीस हजार, ठीक है ना। एक ही बार हम लोग रखेंगे। और कोष्टक में है वन प्लस आठ बाटा में कितना है सौ, और दूसरे कोष्टक में कितना है वन प्लस नौ बाटा में कितना है सौ, दूसरे कोष्टक में तीसरे कोष्टक में कितना है वन प्लस दस बाटा में कितना है सौ। आ कहता है कि घटाइए भाई मिश्र, अब जो है कि मूलधन, तो मूलधन पी है, पी का मतलब कितना पच्चीस हजार, समझे है ना। उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल क्लियर हो गया है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, और नहीं समझ में आया है तो अनलाइक जरूर कर दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से हो जाएगा पच्चीस हजार, अब भाई कटाएंगे तो कितना हो जाएगा देखिएगा, चार दूनी के आठ, हाई हो जाएगा कितना पच्चीस चौको सौ हो जाएगा का, ठीक है, यानी कि जो है कि चार दूनी के आठ हो जाएगा और दो बच गया, अब बीस चार पच्चीस कितना बीस, पच्चीस हो जाएगा। अब देखिए हाई हो जाएगा गुणे पच्चीस से कम पच्चीस और दो कितना सत्ताईस बटा में कितना हो जाएगा दोस्तों पच्चीस होगा ना। आ गुणे हाई देखिएगा, हाई एक सौ कितना हो जाएगा नौ बटा में कितना सौ, गुणे हाई कितना हो जाएगा ग्यारह बटा में कितना होगा दस, समझे हैं ना। आ माइनसवा होगा कितना पच्चीस हजार, ठीक है। अब चलिएगा बढ़ते हैं जरा आगे, हाई जीरो से जीरो हाई का होगा कट जाएगा, तीन गो जीरो है ना, तो हाई तो इससे का हुआ कट गया, हाई पच्चीस से एगो पच्चीस का होगा कट जाएगा ना। अब जरा इनका मल्टीप्लाई करा सकते हैं, तो पहले लिखते हैं सत्ताईस, देखिए हर में कुछ नहीं बचा है, देखिए कहीं गलती नहीं ना हो रहा है। हाई एक सौ कितना हुआ नौ गुणे कितना हो जाएगा ग्यारह, अब माइनस हो जाएगा कितना पच्चीस हजार, होगा कि नहीं होगा, ठीक है। अब यहाँ से हम मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या मिलता है देखिएगा, अब यदि हम लोग इन तीनों का मल्टीप्लाई कराएँगे तो हम लोग का मिलेगा बत्तीस हजार तीन सौ तिहत्तर, और माइनस कितना हो जाएगा दोस्तों, पच्चीस हजार। अब हम लोग घटाएँगे तो मिलेगा का, जरा देखिएगा, इस समय से इसको घटाना है ना, तो अब तीन में से जीरो घटेगा तो तीन हो जाएगा, हाई सात हो जाएगा, और हाई का होगा तीन हो जाएगा ना। अब देखिएगा हाई दो हुआ, दो में से पाँच घटेगा नहीं तो बारह हो जाएगा, बारह में से पाँच घटेगा सात हुआ, और यानी कि हो जाएगा सात हजार तीन सौ तिहत्तर। हाई होगा का हम लोग का आंसर हुआ, यानी कि हम लोग का जो है सी आई हो जाएगा, चक्रवृद्धि ब्याज जो हो जाएगा सात हजार तीन सौ कितना होगा, तिहत्तर होगा ना। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, सात हजार तीन सौ तिहत्तर, ऑप्शन नंबर ए आपका क्या है, करेक्ट है, सात हजार तीन सौ तिहत्तर। है समझे हैं ना। यदि आप नहीं चाहते हैं तो मिश्रधन अलग निकाल लीजिए, इसके बाद मिश्रधन में से जो है कि मूलधन घटा दीजिए, तो इससे अच्छा है कि हम लोग एक ही बार फार्मूला रख करके हल कर देंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर अठारह कहता क्या है, देखिएगा। तो प्रश्न नंबर अठारह कहता क्या है जरा देखिएगा। मैंने पहले ही फार्मूला रख दिया है, क्योंकि जब स्टार्टिंग में हम लोग जो है कि पहले दिन इस चैप्टर को स्टार्ट किए थे तो कुछ फार्मूले हम बताए थे कि इन फार्मूलों को आप लोग याद रखेंगे। इस समय निकालने के लिए किस समय का जो है कि समय जब निकालना होता है तो उस समय जो है कि फार्मूला क्या लगता है लगता है। ये सब जो है कि फार्मूला हम बताए थे वही फार्मूला आपका यहाँ पर रखा गया है ताकि आप लोग को याद होगा, और याद नहीं होगा तो आप लोग इसको याद कर लेंगे। चलिए, कहता है कि किसी धन, कहता है कि कोई धन है तो मान लेते हैं धन वह क्या है, आपका पी पूछा है कि यानी कि कोई धन जो है वो कितना है। कहता है किसी धन को, पहले क्वेश्चन में पढ़ता हूँ, किसी धन को दो वर्ष के लिए किसी विशेष दर पर उधार लिया गया, यदि ब्याज की दर आपका तीन परसेंटेज अधिक होती है तो ब्याज जो है कि बहत्तर अधिक मिलता है, तो यह मूलधन क्या है। देखिएगा, कहता है कि दो वर्ष के लिए पी आपसे धन पूछा है, पी आपको निकालना है पहले, लेकिन समय कितना दिया है, दो वर्षों के लिए दिया है। आज जो दर है आर बराबर कितना परसेंटेज है, तीन परसेंटेज। और कहता है कि जो एस आई है ब्याज आपका कितना है, बहत्तर है। तो कुछ नहीं करना है, सिर्फ पी निकालना है। तो पी बराबर होता है एस आई, यानी कि हो जाएगा बहत्तर गुणे कितना हो जाएगा दोस्तों, सौ हो जाएगा। अब बटा में दर कितने का है, तीन परसेंटेज का दर है, और यहाँ से समय कितना है, दो, ठीक है। अब हम लोग कटाएँगे तो कितना हो जाएगा जरा देखिएगा, तीन से यदि कटाते हैं तो तीन दूनी के छः हो जाएगा, और तीन चौको कितना हो जाएगा, बारह। अब इसको कटाएँगे तो हो जाएगा कितना, पचास हो जाएगा। अब यहाँ से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा, पाँच चौको बीस को शून्य हासिल दो हुआ। अब यह हो जाएगा पाँच दूनी के दस, और दस और दो कितना हो जाएगा, बारह, यानी कि आप लोगों का हो जाएगा कितना, बारह सौ रुपया। कितना रुपया, बारह सौ रुपया है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर जो है कि बी आपका करेक्ट है। कितना हुआ, बारह सौ रुपया, यानी कि वह धन क्या है, बारह सौ रुपया है। समझ में आया? चलिए, तो उम्मीद होगी कि समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो उन्नीस नंबर कहता क्या है जरा देखिएगा। कहता है कि किसी धन पर साधारण ब्याज मूलधन का जो है नौ बटा में जो है कि नौ बटा में नहीं दो बटा में जो है कि नौ है, यदि वर्षों की संख्या दर जो है प्रतिशत की दोगुनी हो तो समय क्या होगा? आपसे पूछा है समय, लेकिन क्वेश्चन क्या कहता है जरा देखिए। कहता है कि कोई धन, तो मान लेते हैं कि माना जो धन है P बराबर सौ पर, कितने पर निकालना है हम लोग, P बराबर सौ है, मान लेते हैं कि वह धन कितना है सौ। आ कहता है कि जो मूलधन का है, जो साधारण ब्याज है, मूलधन का दो बटा में तीन है, तो मूलधन का दो बटा में तीन, तो एस I कहता है कि मूलधन का, मूलधन सौ है तो इसका दो बटा में कितना, तीन नहीं भाई नौ है, तो यह आपका कितना हो जाएगा दो सौ बटा में कितना नौ। ये टोटल आपका क्या हुआ, एस I हुआ ना, ब्याज बना। अब आगे कहता है यदि वर्षों की संख्या प्रतिशत की दो गुनी, तो मान लेते हैं जो प्रतिशत दर है, अब दर मान लेते हैं कितना है, आर परसेंटेज है, लेकिन कहता है कि जो समय है, समय जो है दर का गुना दो गुना है, तो समय आपका टू are होगा कि नहीं होगा, हाई टी है ना, हाई टी भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यानी कि समय आपका टू are हो गया, दर आपका आर परसेंटेज होगा। कहता है कि दर का जो समय है दो गुना है तो टू are होगा कि नहीं। आगे बढ़ते हैं, कहता है कि समय निकालिए, तो बस कुछ नहीं करना है, इस समय जो है कि समय निकालना है तो समय को पी के स्थान पर कर दीजिए, आप पी को किसके स्थान पर, समय का, तो समय का फॉर्मूला बनाना। चलिए शुरू करते हैं भाई। कहता है कि टी समय निकालिए, एस आई पूछता है कि एस आई कितना है भाई, तो दो सौ बटा में कितना नौ, गुणे है कितना सौ, समझे हैं। आप बाटा में आपका कितना है आर, दर कितने का है आर परसेंटेज, और गुणे कहता है पी, गलत हो रहा है का नहीं, सही है। और कहता है कि जो आर है हाई टी, समय कितना है भाई टू are है ना, यहाँ पर हो जाएगा क्या समय टू are. देखिएगा टी की जगह पर हम लोग रखे हैं कितना मिला था टू are, are हो गया गुणे पी कितने का है, पी आपका है सौ, तो भाई सौ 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 का होगा कट जाएगा, समझे है ना। और नहीं समझ में आता है तो यदि दर जो मूलधन है आप यदि पी मानना चाहते हैं तो पी भी ले सकते हैं, यक्स भी ले सकते हैं, वाई भी ले सकते हैं, कुछ भी आप ले सकते हैं। तो चलिए जरा आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब यहाँ से हम लोग का होगा क्या देखिएगा, अब तो ये हो जाएगा टू, यानी कि दो से यदि हम लोग सौ को काट, दो सौ को कटा देंगे तो कितना हो जाएगा सौ होगा ना, तो हाई हो जाएगा आर बराबर हो जाएगा सौ बाटा में कितना हो जाएगा दोस्तों नौ, आर होगा ना। अब यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा क्या जरा देखिएगा, और यह हो जाएगा नौ आर स्क्वायर बाटा में बराबर कितना हो जाएगा सौ होगा।
नौ आर स्क्वायर बटा बराबर कितना, सौ। हाई देखिएगा दो तरीके से लगेगा, यहाँ से नहीं है तो आर स्क्वायर बराबर आप कर दीजिए सौ बटा में आपका नौ भी कर सकते हैं या घातांक के रूप में बदल भी सकते हैं। हाई नौ है तो तीन का स्क्वायर कर सकते हैं, हाई दस है तो सौ का स्क्वायर कर सकते हैं, उससे भी हो जाएगा। लेकिन हम लोग का आर बराबर हो जाएगा, हाई स्क्वायर हटेगा तो हाई करणी में होगा कि नहीं होगा, तो करणी में यानी कि सौ बटा में कितना, नौ, तो सौ का वर्गमूल दस होगा और नौ का वर्गमूल कितना होगा, तीन, यानी कि दस बटा में जो है कि तीन परसेंटेज। और कहता है कि समय निकालिए, तो समय टी बराबर का माना गया है टू आर ना, तो टी बराबर हो जाएगा आर, कितना परसेंट टी बराबर हो जाएगा आर हम लोग कितना निकला है दस बटा में तीन ना, पुट किए हैं तो दस दूनी के हो जाएगा कितना, बीस बटा में कितना हो जाएगा तीन, तो टी बराबर हो जाएगा तीन छः का अठारह होगा कि नहीं होगा, आज दो होगा शेष, और बटा में कितना तीन, यानी कि हो जाएगा इतना वर्ष, यानी कि छः सही दो बटा में तीन वर्ष होगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर जो है कि बी करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या है, बी आपका करेक्ट है, दो छः सही दो बटा में कितना तीन वर्ष। उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल समझ में आ गया है। चलिए यदि नहीं समझ में आता है तो लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर बताएं किस स्टेप में आपको परेशानी हो रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए प्रश्न नंबर बीस कहता क्या है जरा देखिएगा। कहता है कि कोई धन साधारण ब्याज की दर, कोई जो धन है साधारण ब्याज की जो दर है चार वर्ष में, कहता है कि चार वर्ष में जो है कि नौ सौ चौबीस रुपया तथा सात वर्ष में जो साधारण ब्याज की दर जो है, यानी कि जो एसआई है साधारण ब्याज की दर जो बढ़ रहा है, देखिएगा कहता है कि चार वर्ष था तो उस समय जो साधारण ब्याज है कितना था, चार वर्ष में साधारण ब्याज नौ सौ जो है कि चौबीस रुपया था। ठीक है, चौथे वर्ष में जो एसआई था, किसी धन का जो एसआई था किसी दर से, यानी कि चार वर्ष में नौ सौ चौबीस रुपया था। इसके बाद कहता है कि सातवें वर्ष में जब पहुंचता है तो सातवें वर्ष में आपका हो जाता है जो है कि एक हजार नौ सौ कितना, सॉरी एक हजार जो है कि बानवे रुपया। समझिएगा, चौथे वर्ष में जो है कि नौ सौ चौबीस रुपया था, लेकिन सातवें वर्ष में जब पहुंचा तो हो गया कितना, एक हजार बानवे रुपया। तो ये बताइए चार वर्ष में उतना था लेकिन सातवें वर्ष में उतना हो गया, कितने, यानी कि दोनों के बीच कितने वर्ष का अंतर है, तो तीन वर्ष का, कितने बीच का वर्ष का अंतर है, तीन वर्ष। तो देखते हैं कि आखिर में तीन वर्ष का जब अंतर हो रहा है तो तीन वर्ष में आखिर में वृद्धि कितने की हुई है, तीन वर्ष में जो साधारण ब्याज की वृद्धि हुई है कितने की हुई है, तो तीन वर्ष में वृद्धि कितने की हुई है जरा देखिएगा। तो तीन वर्ष में जब वृद्धि होगी तो यह हो जाएगा पूरे जो है कि सातवें वर्ष में से जो है कि चौथे वर्ष का क्या करेंगे, घटाएंगे, तो आपको कितने की वृद्धि हो रही है जरा देखिएगा। तो हाई हो जाएगा आठ हो जाएगा, बारह में से चार घटेगा तो आठ हो जाएगा, हाई हो गया कितना, आठ, आठ में से दो घटेगा तो कितना होगा, छः। अब यहाँ पर बचा जीरो, तो दस में से नौ घटेगा तो कितना, एक। अब समझिएगा दोस्तों, तीन वर्ष में जब हो रहा है एक सौ कितने की वृद्धि, एक सौ अड़सठ रुपए की वृद्धि। कितने वर्ष में, तीन वर्ष में एक सौ अड़सठ रुपए की वृद्धि हो रही है। लेकिन यदि हम लोग देखते हैं कि एक वर्ष में जो है कि वृद्धि कितने की होती है, तो यह हो जाएगा कितना, एक सौ अड़सठ। आप बाटा में तीन वर्ष से यदि भाग दे देंगे तो पता चलेगा कि एक जो है, एक जो है कि वर्ष में कितने की वृद्धि हो रही है, तो तीन पाँच पंद्रह हो जाएगा और तीन छः कितना, अठारह, छप्पन रुपया। सुनिएगा, एक वर्ष में कितने की वृद्धि, छप्पन रुपए की। तो कहता है कि चार वर्ष में भाई, चौथे वर्ष में कितना हो जाएगा, तो चार वर्ष का ब्याज, चार वर्ष का क्या ब्याज, तब तो चार वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा, चार गुणे हो जाएगा छप्पन इजकल टू हो जाएगा छः चौ को चौबीस को चार हासिल हासिल दो हुआ, ठीक है, छः चौ चार छः के चौबीस को चार हासिल दो हुआ, और चार पच्चीस बीस दो कितना, बाईस, दो सौ चौबीस रुपया ना। यानी कि जो है चार वर्ष का ब्याज जो है कि दो सौ चौबीस रुपया हो गया। लेकिन कहता है कि चौथे वर्ष में जो है कि इतना रुपया है, तो आखिर में देखेंगे इतना तो चार वर्ष का ब्याज हो गया, लेकिन कहता है कि इतना टोटल रुपया है चार वर्ष में। तो अब देखते हैं कि मूलधन भाई कितना था, तो मूलधन पी बराबर हो जाएगा, चौथे वर्ष का रुपया कितना था, नौ सौ चौबीस रुपया, लेकिन चार वर्ष का ब्याज हम लोग को फाइंड हुआ कितना, दो सौ चौबीस ना। अब घटाइएगा जरा तो हाई हो जाएगा कितना, जीरो हुआ ना, आई दो में से दो घटेगा तो जीरो हुआ ना, और नौ में से दो घटेगा तो कितना, सात, यानी कि सात सौ रुपया, यानी कि मूलधन हम लोग कितना बना, सात सौ रुपया, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं क्या कहता है। कहता है कि दर निकालिए, किस ब्याज की दर से, तो दर पूछ रहा है ना, तो हम लोग दर निकालेंगे तो दर आर बराबर होगा। अब देखिएगा इसी से फार्मूले से हम लोग अब आर निकालेंगे तो देखिएगा दोस्तों क्या बनेगा, आर यहाँ पर हो जाएगा, टी यहाँ पर होगा कि नहीं, बन गया ना। तो अब देखिए एस आई चाहिए, एस आई चाहिए साधारण ब्याज, चार वर्ष का कितना है, दो सौ चौबीस रुपया है ना, ठीक है, और गुणे कितना, सौ, आप बाटा में आपका कितना है, पी, तो मूलधन कितना यानी कि समय कितना है, चार वर्ष का फाइंड करना है ना, आपका पी कितना है, सात सौ रुपया, समझे हैं। तो हाई हिस्सा से क्या करेंगे, कटा देंगे ना। तो अब देखिए क्या हाई कटेगा कि नहीं कटेगा, सात से कटेगा तो सात तिरी के इक्कीस होगा, चौदह होगा तो सात दूनी के चौदह, और चार से कटाएंगे तो चार आठ है बत्तीस होगा का, बत्तीस, यानी आठ बार, यानी कितना परसेंटेज, आर परसेंटेज की दर कितना, ब्याज की दर क्या है, आठ परसेंटेज। तो जो आपका ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर कौन है, सी आपका करेक्ट है, आठ परसेंटेज जो है कि ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। क्लियर हुआ? उम्मीद होगी कि ये तो आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, क्योंकि उतना कठिन है नहीं। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर जो है कि इक्कीस को जरा समझते हैं कि क्या कहता है।